अगर मैं आपसे पूछूँ कि भारतिय होने के नाते आप बीना बीजा के कौन-कौन से देशों में घूमने जा सकते हैं तो आपका डेफिनेटली जवाब होगा कि नेपाल और भूतान मगर मैं आपको बता दूँ कि कही सारे ऐसे देश है जहां पे आप बीना बीजा के घूमने जा सकते हैं तो आज मैं हूँ इंजिनियर राजा और मैं आज आपको 15 ऐसे कंटिस के बारे में बताने वाला हूँ जहां पे आप बीना बीजा के घूमने जा सकते हैं तो चलिए वीडियो को शुरू कर लेते हैं जिन देशों में आप बिना भी जाके घूमने के लिए जा सकते हैं वोस में पहला नमबर पर है मौरिसस मौरिसस में आप शार दिनों के लिए बिना भी जाके आप जोंदर आपको देखने को मिल जाता है दीसरा है फीजी फीजी अपने बिचेश के लिए जाना जाता है और यहां पर आप बिना भी जाके भी फिकर होके गहुम सकते हैं यहां पे बहुत बड़े जहरने, वादियां और नहरे आपको देखने को मिलेंगी, बहुत खुशर सहर है चौन्था नमबर पे है मौकाव, मौकाव सबसे अमीर देशों में गिंती की जाती है और यहाँ पे आपको समुंद्रे नहरे जीले आपको यहाँ पे मिल जाती जो लोगों को अपने तरफ घीचने के लिए आकासित करती है पांचमा नमबर पे है नेपाल नेपाल के सुन्दर पहारिया और वहाँ के नेचरलता की सुन्दरता का नजारा देख सकते हैं वहाँ पे आप बिना बीजा के जा सकते हैं वहाँ देश बिदेश से आदमी घूमने के लिए आता है जो अकासित का किंद बना हुआ है बहुत ही खुशोर सहर है नेपाल आप बिना बीजा के जा सकते हैं और घूम फिर करके ऐसमुझ कर सकते हैं छटे नमबर पे है भोटान भोटान प्राचीन मंदिरों का एक संग्रा है जहां पे देश देश से आदमी वहां घूमने फिरने के लिए आते हैं और आप बिना बीजा के वहां जा सकते हैं और वहां पे घूम फिर भी सकते हैं और वहां के नजारा देख सकते हैं कितना अकास करती है शाथ में बरपर हैं मालदीब छोटेशोटे और खुफसुरत समुन्दो से घेडे माल डीव में आप 10 दिन यों तक रह सकते हैं वहाँ घोम फिर सकते हैं और वहां का नाजारा आप देख सकते हैं कİTNA खुशोत कितना आकासत का केंग बना हुआ है मालदीप आठवे नंबर पे है कमबोडिया कमबोडिया में एक सुपरसीर मंदिर है अंकुरवार मंदिर जहां पर देश देश से लोग घूमने के लिए आते हैं वहां लाखो क्रोरों के लोग आते हैं पर यह तक उस मंदिर को द खुशोत जगहा है वहां पर बीना बीजा के आप घूम फिर सकते हैं आपको कोई रोकने ठोकने वाला नहीं है बहुत ही खुशोत जगहा है जो परियाटकों को अपने तरफ आकासित करती है दस्में नमबर पे हैट है हैट है में आपको बीजा नहीं पासपोर्ट की जरू कि चुशेट है पेकार्वेन नमबर पर है जोटन जोटन बहुत ही खुशनूर तोरा का सकते हैं वह आपको अब फिक्र होकर जोटन में घूञेएस सकते हैंगा रहा रहा करने सकते हैं जो देश विदेश से यहां पे यात्री आते हैं और मायको नेसिया का नजारा उठाते हैं आप भी वहां पे जा सकते हैं और आपका भी पर्चुनिटी है इसका फाइदा उठाने का क्यूंकि यहां पे बहुत ही खुर्सूर्त वादिया नहरे जीले और पहाडिया आप देख सकते हैं यहांपे आकार्शक का केंडर बना हुआ है जहां परियतकों को अपने तो आकार्शित करती है और आपको भही देर साना यहां पे आलंड देहनों को मिल जाता है च्वा को जाता है से आप लेके अप surat हैं यहां का लृफट उठा सकते हैं पंद्रमा नंबर पे लाऊस लाने चुल हर्याले से भड़ी इस देश में भी आपको बीजा के जरूरत नहीं है आपको एरपोर्ट पर उतरती ही वहां पे बीजा और अरावल की सुब्दा मिल जाती है जहां से लेके आप लाऊस को लुठ उठा सकते हैं यहां पे आपको काफी सारा जीले पहाड या समुद्रे बहुत सारे नदिया देखने को मिल जागा जो आकासक का केंद्र बना हुआ है जहां पर बीजा के जा सकते हैं और कुछ में आपको एरपोर्ट पर ही बीजा और रावल की सुब्दा मिल जाती है जहां से लेके आप लुठ का सकते हैं तो गाज अभी तक आपने मेरे chanel को subscribe नहीं किये चैनल को subscribe कर देज़े वीडियो को like कर देज़े कि मैं इस तरह करका नए न्या बीडियो में पड़्दे अफलोड करते रहता हूं और मेरे वीडियो से आपको जरूर कुसने कुछ नहींद्विए गे फिरत कि अकूं शोग यह प्रिक्टीन ऐसी कंट्री है जहां पर भी न भील जौनें जा सकते है और भी सारे याउन मेविक्टॉ सेंटीय हैं कुछ इसी कंट्री है जहां पर आपको पासपूर्ण की बहुत भूस rubbish जरूरत होती है और अपनी friends के साथ share करें और आपके दिल में कोई question हो तो comment box में जाके comment करके पूछ सकते हैं